Hello everyone, welcome to StudyIQ IAS Hindi. This is Manish Shrivastava. जैसा कि आपको पता है, रोजाना सुबह आठ बजे एक इंपॉर्टेंट सेशन लेकर मैं आता हूं जिसमें अलग अलग साइंस एंड टेक के टॉपिक्स को डिस्कस करता हूं। हम एक चैप्टर पढ़ रहे थे फ्यूल्स, और फ्यूल्स में हमने कुछ फ्यूल्स देख लिए हैं। जैसे कि हमने फ्यूल्स में सॉलिड फ्यूल्स को बहुत अच्छे से कवर कर लिया है। आज हम और भी बहुत इंपॉर्टेंट फ्यूल्स जिनको लिक्विड फ्यूल्स कहा जाता है उनके बारे में आज हम पढ़ने वाले हैं। मतलब जो द्रवीय ईंधन होते हैं उनके बारे में आज हम देखेंगे कि भाई ये ईंधन हमारे लिए कैसे महत्वपूर्ण है, क्योंकि इसमें petrol जो है मेनली डीजल्स वगैरह जितने भी लिक्विड स्टेट में जो पाए जाते हैं उनकी आज हम समीक्षा करने वाले हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन है, आखिरी तक जरूर देखिएगा। शुरू करते हैं सेशन। उससे पहले आपको कोई भी तरह के डाउट्स हैं इन सोशल मीडिया हैंडल पर जुड़ सकते हैं। लेक्चर की पीडीएफ इस टेलीग्राम ग्रुप से आप डाउनलोड कर लेंगे, और भी कोई तरह के डाउट्स आएंगे तो मुझसे पूछ सकते हैं। इससे पहले लास्ट सेशन में दिए हुए क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। पहला क्वेश्चन था, which type of fuel is lignite. Lignite किस प्रकार का ईंधन है? अब देखिए लिग्नाइट क्या होता है, तो कोल का ही एक प्रकार है। कोयले के अलग अलग प्रकार मिलते हैं आपको, कौन कौन से मिलते हैं तो मैंने आपको बताया था कि भाई एक होता है जिसको हम बोलते हैं एंथ्रासाइट, एक होता है आपका जिसका नाम है बिटुमिनस, एक होता है जिसका नाम है पीट, और एक होता है लिग्नाइट। अब ये जो मैंने आपको बताया था कि भाई हमें पृथ्वी से ये अलग अलग carbon के स्वरूप मिल रहे हैं, लेकिन इनमें अंतर क्या है? इनके अंतर यही है कि इनके अंदर carbon का प्रतिशत अलग अलग है। जैसे कि भाई carbon का प्रतिशत सबसे ज्यादा एंथ्रासाइट में, फिर बिटुमिनस में, फिर लिग्नाइट में, फिर पीट में, इस तरीके से। लेकिन ये मिलते तो कहाँ से? नेचर से ही मिलते हैं। अब इस क्वेश्चन में पूछ लिया गया है कि भाई ये किस तरह के फ्यूल है, ये सेकेंडरी फ्यूल है, ये प्राइमरी फ्यूल है, ये लिक्विड फ्यूल है, ये गैशियस फ्यूल है। तो इसमें आंसर करना है आपको। तो भाई देखने में लगेगा कि भाई ये लिग्नाइट है तो कोयला है तो सॉलिड है, तो ये ना गैशियस होगा ना ये लिक्विड होगा, ना ये तरल ईंधन हुआ ना ये गैसीय ईंधन हुआ, ये दोनों ऑप्शन तो हो ही नहीं सकते। बचे दो और ऑप्शन। अगर इन दोनों ऑप्शंस को देखेंगे हम तो इन दोनों ऑप्शन से हमको क्या निकल कर आ रहा है, क्या ये सेकेंडरी फ्यूल है या प्राइमरी फ्यूल है? अब बात तो यहीं पर आई। तो अगर देखा जाए तो लिग्नाइट हमें कहाँ से मिल रहा है? प्रकृति से मिल रहा है। तो अगर प्रकृति से मिल रहा है तो वो सीधे तौर पर चीजें मिलती हैं, तो मतलब ये नेचर से मिल रहा है तो नेचर क्या है? नेचर कोई सेकेंडरी तो है नहीं, प्राइमरी है, प्राथमिक स्रोत है। तो ये ईंधन भी कैसा हो गया? प्राथमिक ईंधन हो गया, मतलब प्राइमरी फ्यूल है। पढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। What is solid fuel made up of? ठोस ईंधन किससे बनता है? अब भाई ठोस ईंधन की बात हो रही है जो मैं पढ़ा चुका हूं। क्या वो लिक्विड हाइड्रोकार्बन से बनता है? तो लिक्विड पहले ही शब्द गलत हो जाता है, क्योंकि वो सॉलिड कैसे रहेगा अगर वो वो लिक्विड कैसे रहेगा अगर सॉलिड की बात कर दी जाएगी यहाँ पे। तो यहाँ पर आपसे पूछा गया है भाई सॉलिड फ्यूल के बारे में और यहाँ दे दिया लिक्विड, तो सॉलिड लिक्विड तो खुद ही एक दूसरे को कॉन्ट्रोडिक्ट कर रहे हैं, दोनों एक दूसरे को यहाँ पर गलत साबित कर रहे हैं। तो ठोस ईंधन तरल ईंधन तो हो ही नहीं सकता, तो ये तो होगा ही नहीं। बचा गैशियस, तो सॉलिड गैशियस भी नहीं हो सकता।
इसके अलावा बचा कंबस्टेबल या नॉन कंबस्टेबल। अब फ्यूल है तो फ्यूल का मतलब ही यही होता है कि भाई जो दहनशील हो तो कंबस्टेबल सब्सटेंस होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी ऑप्शन हो जाएगा, ज्वलनशील पदार्थ को ही आप जो है ठोस ईंधन कहते हैं। अब देखिए हमने क्या देखा था कि भाई ईंधन क्या होता है, ये ऑलरेडी मैंने आपको बता दिया। फिर कंबशन दहन क्या होता है, दहनशील और गैर दहनशील चीज़ों के बीच में बात करी। वर्गीकरण मैंने आपको बताया कि भाई आपके ठोस ईंधन है। आज हमारा जो एजेंडा है वो द्रवीय ईंधन के बारे में अच्छे से देखना है। अब इसमें भी प्रकृति में मिलता है पेट्रोलियम, और आपका जो बनाया जाता है मतलब मैन्युफैक्चर्ड किया जाता है, विनिर्मित किया जाता है, तो petrol, diesel, kerosene, ये सारी चीज़ें हमको मिलती हैं। गैसीय ईंधन अगली क्लास में करेंगे। तो भाई आदर्श ईंधन के गुण मैंने आपको बता दिए थे कि उनकी जो उष्मीय मान होता है ज़्यादा होना चाहिए, उनसे जो अपशिष्ट पदार्थ और हानिकारक पदार्थ उत्सर्जन हो वो कम होना चाहिए। इसके अलावा इनका परिवहन भंडारण सुगम होना चाहिए और ये पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध होना चाहिए। इनका दहन सदैव नियंत्रित होना चाहिए और ये सस्ते और सुलभ होना चाहिए। ये आइडियल फ्यूल होते हैं। इसी में मैंने आपको सॉलिड फ्यूल्स का बताया कि कैसे प्राकृतिक तौर पर मिलते हैं ठोस ईंधन। तो इनमें कुछ प्रमुख ठोस ईंधन होते हैं, जैसे मानव प्रकृति रूप में ठोस ईंधनों के अतिरिक्त अनेक कठोर ईंधनों का प्रयोग करते हैं, जिन्हें प्राकृतिक ईंधनों के उप पदार्थ मतलब बाय प्रोडक्ट्स कहा जाता है। तो दो कैटेगरीज मैंने यहाँ पे आपको बताई थी। लकड़ी का प्रयोग जो है ये प्रकृति से मिलता है, इसके मैंने आपको सारे संगठक बताए थे कि क्या क्या है, उष्मीय मान की कौन कौन सी लकड़ी का कितना होता है। फिर फॉसिल फ्यूल्स की बात की थी, जीवाश्म ईंधनों की बात की थी। इसके अलावा फिर कोयले की बात की थी, कोयले के अलग अलग प्रकारों की बात की थी, इसमें कितनी नमी वगैरह होती है, carbon, हाइड्रोजन, ये सारी चीज़ें बताई थी। फिर कोयले के अलग अलग प्रकार बताए थे। ये सारी चीज़ें प्रकृति के तौर पर मिलती हैं। इसके अलावा विनिर्मित ठोस ईंधन में charcoal आ जाता है, कोक आ जाता है, ब्रिकेट्स आ जाता है, खोई आ जाता है। ये सारी चीज़ें मैंने आपको डिस्कस की है, बगासेस, ब्रिकेट्स, और इनके लाभ और हानि को भी हमने डिस्कस कर लिया था कि भाई ठोस ईंधन के क्या लाभ हैं, क्या नुकसान है। वैसे ही आज की क्लास में हम क्या पढ़ेंगे, तो आज की क्लास में आज हम पढ़ने वाले हैं द्रवीय ईंधन के बारे में। तो भाई द्रवीय ईंधन क्या होते हैं, तो द्रवीय ईंधन उनकी विशेषताएं की बात करें, ऐसे ईंधन जो द्रव अवस्था में लिक्विड स्टेट में मिलते हैं उनको क्या कह दिया जाता है। ऐसे ईंधन जो सामान्यतः तापमान पर द्रव अवस्था में मिलते हैं, मतलब लिक्विड स्टेट में पाए जाते हैं, तो ऐसे ईंधन को आप सीधे तौर पर क्या कह देंगे, द्रवीय ईंधन कह देंगे, लिक्विड फ्यूल कह देंगे। और इनको भी आप कैसे विभाजित कर सकते हैं, दो प्रकार से विभाजित कर सकते हैं, एक प्राकृतिक ईंधन और एक विनिर्मित ईंधन, मतलब एक नेचर से मिल रहा है और एक मैन्युफैक्चर्ड हो रहा है। तो जैसे कि कच्चा तेल, क्रूड ऑयल जो होता है या पेट्रोलियम है, ये आपको प्रकृति से मिल रहा है। और फिर रिफाइनरियों का क्या काम है, भारत में इतनी सारी रिफाइनरी है, Jamnagar refinery, Mathura refinery, Barauni refinery, ये सारी मिलकर क्या कर रही हैं, ये इन्हीं ऑयल को, क्रूड को अलग अलग पदार्थों में बदल रही हैं। तो जैसे कि petrol, diesel, kerosene, lubricant oil, biodiesel, ये क्या है, विनिर्मित द्रव ईंधन के अंतर्गत आ जाता है। और इसमें सबसे महत्वपूर्ण आपका पेट्रोलियम ही है, क्योंकि इस पर हमारी निर्भरता बहुत ज़्यादा है। तो आज इसको भी हम देख लेंगे। इसके अलावा पेट्रोलियम की बात करें तो पेट्रोलियम क्या है, तो पेट्रोलियम एक तरीके से जिसको क्रूड ऑयल भी कहा जाता है, हम उसी की बात कर रहे हैं।
तो ये एक आधारभूत प्राकृतिक एवं जीवाश्मी ईंधन है, फॉसिल से ही मिल रहा है। जो जीव, जैसे हमने कोयले की बात करी थी वो वनस्पतियों का अवशेष है, ये जीवों का अवशेष है जो गहरे समुद्र में मिलता है, धरती के नीचे भी मिल जाता है। ये गहरे भूरे और काले रंग का गाढ़ा चिपचिपा द्रव है जो भूरपट्टी में अत्यधिक गहराई में पाया जाता है। आप देखेंगे जितनी भी गल्फ कंट्रीज हैं उनके पास ईंधन कितना ज़्यादा है। सऊदी अरेबिया को देख लीजिए, ईरान, इराक, वेनेजुएला, रशिया, ये सारे पेट्रोलियम में बहुत आगे हैं। रासायनिक रूप से पेट्रोलियम विभिन्न प्रकार के हाइड्रोकार्बन से विनिर्मित होता है, जिसमें कुछ मात्रा में ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और सल्फर युक्त कार्बनिक यौगिक भी उपस्थित होते हैं। अगर आपसे कोई पूछे कि भाई कौन कौन से इसमें घटक होते हैं, तो आप उसको बता सकते हैं कि भाई अगर आप कोई पेट्रोलियम लोगे तो उसमें कार्बन का प्रतिशत आपको 80 से सतासी के बीच में मिलेगा, हाइड्रोजन 11 से 14 के बीच में मिलेगा, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन लगभग शून्य दशमलव एक से साढ़े तीन प्रतिशत मिलेगा और सल्फर की मात्रा इसमें शून्य दशमलव एक से शून्य दशमलव पाँच प्रतिशत तक होती है। वहीं पर अगर हम बात करें आपको इनमें किस तरीके से आप बांट सकते हैं, तो वही पेट्रोलियम का आप क्लासिफिकेशन भी कर सकते हैं, वर्गीकरण भी कर सकते हैं। जैसे विश्व के विभिन्न क्षेत्रों में पाए जाने वाले पेट्रोलियम की रासायनिक संरचना में न्यूनाधिक भिन्नता होती है, मतलब अलग-अलग टाइप्स होते हैं। इसी आधार पर पेट्रोलियम को मुख्यतः तीन वर्गों में हम विभाजित कर सकते हैं। पहला कौन सा है? तो पहला है पैराफिन क्रूड पेट्रोलियम, दूसरा है एसफॉल्टिक क्रूड पेट्रोलियम और एक होता है मिश्रित क्रूड पेट्रोलियम। मतलब आपका क्रूड पेट्रोलियम के अंतर्गत भी तीन भाग होते हैं। कौन सा है पहला? तो आप यहां पे देखिए, ये है पैराफिन क्रूड पेट्रोलियम। ये पेट्रोलियम मुख्यतः संतृप्त हाइड्रोकार्बन से निर्मित होता है। अब देखिए, कोई भी चीज होती है उनकी तीन अवस्थाएं होती हैं। एक होती है अनसैचुरेटेड, एक होती है सैचुरेटेड, एक होती है सुपर सैचुरेटेड। ये किसी के अंतर्गत भी हो सकती है। इसको समझाने के लिए एक बात, जैसे आप पढ़ने बैठे तो पढ़ने बैठने पर आपकी इच्छा थी कि आप पढ़ेंगे, लेकिन आपने अभी कुछ सब में से पढ़ा नहीं था, तो आप अभी कौन सी अवस्था में हो? अनसैचुरेटेड हो, आप अभी पूरी तरह से तृप्त नहीं हुए, आपकी इच्छा है बहुत पढ़ने की। तो आपने जो है, जब आपने बिल्कुल नहीं पढ़ा था तब जो इच्छा उठती वो अनसैचुरेटेड अवस्था। आप चार घंटे पढ़ सकते थे, तो आपने अगर एक घंटा पढ़ा है तो भी आप अभी चार तीन घंटे बचे हुए हैं, तो अभी भी अनसैचुरेटेड है। चार घंटे पढ़ सकते थे, चार घंटे पढ़ लिए तो वो अवस्था आ गई सैचुरेटेड। अब चार घंटे पढ़ सकते थे, आठ घंटे पढ़ लिया तो सुपर सैचुरेटेड। इस तरह से ईंधनों में भी ये तीन प्रकार बांट सकते हैं। तो हम देख रहे हैं पेट्रोलियम मुख्यतः संतृप्त हाइड्रोकार्बन से निर्मित होता है, जिसमें पैराफिन मोम, पैराफिन वैक्स की अधिकता तथा नेप्थलीन्स एरोमेटिक्स एवं एस्फाल्टिक पदार्थ की न्यूनता होती है। मतलब पैराफिन वैक्स जो है वो ज्यादा है और आपका एस्फाल्टिक पदार्थ जो है वो कम है। जहां पर एस्फाल्टिक ज्यादा हो जाएगा तो वो एस्फाल्टिक क्रूड पेट्रोलियम हो जाएगा। ये मुख्यतः साइक्लोपैराफिन अथवा नेप्थलीन्स से निर्मित होता है, जिसमें पैराफिन एवं एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स की न्यूनता होती है। तो इसमें पैराफिन कम होता है लेकिन एस्फाल्टिक ज्यादा होता है। और तीसरा होता है मिश्रित, जिसमें दोनों ही होता है। इसमें पैराफिन और एस्फाल्टिक दोनों प्रकार के हाइड्रोकार्बन उपस्थित होते हैं और इनमें अर्ध ठोस मोम, सेमी सॉलिड वैक्स की प्रचुरता होती है, मतलब प्रचुर मात्रा में वो पाया जाता है।
इसके बाद अगर आपसे कोई पूछे कि भाई और क्या क्या चीज़ें होती हैं, तो इसी में एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो यूरोप के देशों में बहुत ज़्यादा मिलती है, जिसको गैसोहॉल कहा जाता है। गैसोहॉल जो है वो क्या है, तो ये Gasoline और अल्कोहल का कॉम्बिनेशन होता है, इसलिए इसको बोल दिया जाता है गैसोहॉल। तो ये क्या है, मिक्सचर है किस चीज़ का, Gasoline और अल्कोहल का, जो कि फ्यूल की तरह यूज किया जाता है। तो 9% सीसा रहित petrol तथा शेष का 10% अल्कोहल का मिश्रण गैसोहॉल कहलाता है और petrol में अल्कोहल मिलाने पर इसकी ऑक्टेन संख्या बढ़ जाती है। अब देखिए आज के सेशन में हम कुछ चीज़ें सीखेंगे जिनमें तीन चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है जो आज सीख जाएंगे आप, जिनमें एक Knocking के बारे में पढ़ाऊंगा मैं आपको, एक Cetane Number के बारे में देखेंगे और एक ऑक्टेन नंबर के बारे में देखेंगे। इनसे चीज़ें पूछी जाती हैं, तो ये थोड़ा सा ध्यान से देख लीजिए। तो ये लिक्विड फ्यूल्स के अंतर्गत ये चीज़ें पूछी जाती हैं। तो गैसोहॉल आप समझ गए कि भाई Gasoline और इसका होता है। अब ये जितना भी आपको क्रूड पेट्रोलियम मिलता है, इस क्रूड पेट्रोलियम का क्या होता है, आपका कहीं ना कहीं रिफाइनिंग होती है, तभी तो आप उसको रिफाइनरीज में मिलाकर petrol और diesel निकालते हैं। जैसे आप देख पा रहे हैं कि ये पूरा का पूरा एक चैम्बर है, डिस्टिलेशन टावर है, इसी से अलग अलग चीज़ें मिल रही हैं। हैवी गैस ऑयल मिल रही है, मीडियम गैस ऑयल मिल रहा है, diesel मिल रहा है, फिर kerosene मिल रहा है, नैप्थलीन मिल रहा है, एलपीजी मिल रहा है, Gasoline मिल रहा है। तो ये इसी के अलग अलग प्रकार हैं, अलग अलग तापमान पे अलग अलग चीज़ों का जो बंटवारा होता है, इसी को आसवन जो है विभाजन कहा जाता है, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन कहा जाता है। तो ये जो एक प्रोसेस है इसी को कहा जाता है पेट्रोलियम रिफाइनिंग या पेट्रोलियम का शोधन। तो प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले पेट्रोलियम द्रव को कच्चा तेल, क्रूड ऑयल कहा जाता है। और प्राकृतिक रूप से प्राप्त पेट्रोलियम भिन्न भिन्न क्वथनांक, बॉइलिंग, जब इनको उबाला जाता है तो अलग अलग तापमान पर आपको अलग अलग चीजें मिलती हैं। मतलब क्रूड से ही petrol बना है, क्रूड से ही diesel बना है, क्रूड से ही kerosene बना है, क्रूड से ही Gasoline बना है, लेकिन ये एक ही तापमान पर नहीं मिल रहे हैं, अलग अलग तापमान पर मिलते जाते हैं। मतलब देखिए इंसान एक ही है, लेकिन आप जैसे जैसे अपना दिमाग का इस्तेमाल करते हैं उतने बहुत सारी चीज़ों को जो है डेवलप कर लेते हैं। सेम हूबहू क्रूड ऑयल भी करता है। तो क्वथनांक वाले यौगिकों का मिश्रण होता है। कच्चे तेल से विभिन्न रासायनिक प्रक्रियाओं एवं भौतिक प्रतिकरण, जो फिजिकल सेपरेशन मेथड्स होते हैं, द्वारा उपयोगी पदार्थों की प्राप्ति करना पेट्रोलियम का शोधन कहलाता है। इसी को रिफाइनिंग कहा जाता है। और पेट्रोलियम का शोधन एक विशिष्ट विधि प्रभाजी आसवन, जिसको फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन कहा जाता है, के माध्यम से किया जाता है। पेट्रोलियम के प्रभाजी आसवन द्वारा kerosene, petrol, diesel, प्राकृतिक गैस, स्नेहक तेल आदि प्राप्त किए जाते हैं। तो इस पे अलग अलग टेम्परेचर पर आपको कहीं फ्यूल ऑयल मिलेगा, कहीं आपको diesel मिलेगा, कहीं आपको kerosene मिलेगा, कहीं petrol मिलेगा, कहीं ब्यूटेन मिलेगा। तो ये तापमान देखिए 370 डिग्री सेल्सियस पे, 300 डिग्री सेल्सियस पे, 200 डिग्री सेल्सियस पे।
डेढ़ सौ डिग्री सेल्सियस पे, ऐसे क्रूड के साथ अलग अलग तापमान पर अलग अलग अवस्थाएं पर ये चीजें देता है। इसी को बोलते हैं प्रभाजी आसवन, फ्रैक्शन डिस्टिलेशन। तो भिन्न भिन्न क्वथनांक वाले पदार्थों के मिश्रण को गर्म करके उसके संगठक पदार्थ अर्थात प्रभा जो फ्रैक्शंस को पृथक करने की विधि प्रभाजी आसवन कहलाती है। इंग्लिश में इसको फ्रैक्शन डिस्टिलेशन कहते हैं। जब ऐसी रासायनिक मिश्रण को गर्म किया जाता है तो उसमें उपस्थित पदार्थ अपने क्वथनांक के अनुसार वाष्पित वेपोराइज हो जाते हैं और उन्हें संग्रहित करके एकत्र कर लिया जाता है और अपने यूज के हिसाब से हम उनको सेपरेट कर लेते हैं। यही रिफाइनरियों में होता है। इसके अलावा मैंने बताया था आपको तीन चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है फ्यूल्स के अंतर्गत। तो फ्यूल में ये चीजें पूछी जाती हैं कि Knocking क्या होता है, Knocking को ही अपस्फोटन कहा जाता है। इसके अलावा Cetane Number क्या होता है, ऑक्टेन नंबर क्या होता है, ये तीन चीजें बहुत अच्छे से याद रखनी है। तो मैं एक एक करके आपको समझा रहा हूं। तो देखिए क्या होता है, वाहनों के इंजन में जब ईंधन और वायु का मिश्रण होता है, क्योंकि देखिए जब तक आपने पढ़ा कि भाई आप बचपन से देखते आ रहे हैं, एक एक्सपेरिमेंट पढ़ा होगा कि एक मोमबत्ती ली, उस मोमबत्ती को जला दिया, उसके ऊपर ग्लास रख दिया, तो वो मोमबत्ती बुझ जाती। क्यों? क्योंकि उसकी ऑक्सीजन की सप्लाई कम हो गई। ऐसे ही क्या होता है, ईंधन में को कहीं ना कहीं ऑक्सीजन चाहिए होता है, तो कार्बोरेटर के माध्यम से ऑक्सीजन मिलती रहती है। आपने देखा होगा गाड़ियों के अंतर्गत ये होता है कि ऑक्सीजन की सप्लाई होती रहे, filter, oil filter, air filter, ये सारी चीजें लगाई जाती हैं। क्यों लगाई जाती हैं? क्योंकि भाई ईंधन के साथ वायु का मिश्रण करा के उनके बीच में स्पार्किंग कराई जाती है। उनको जो है ईंधन के अंतर्गत जो है जो एक तरीके से ईंधन जलेगा कैसे, तो उसको वायु का मिश्रण जो है चाहिए होता है। तो वाहनों के इंजनों में ईंधन तथा वायु के मिश्रण से उत्पन्न ज्वलन प्लग द्वारा उत्पन्न जो स्पार्क प्लग होता है उसके द्वारा उत्पन्न चिंगारी के संपर्क में आने से पहले ही हो जाता है। देखिए वाहनों के इंजन में जब ईंधन और वायु का मिश्रण का ज्वलन स्पार्क प्लग द्वारा उत्पन्न चिंगारी के संपर्क में आने से पहले ही जो है इनका मिश्रण तो हो जाता है, मतलब ईंधन और वायु का, तो उत्पन्न ऊष्मा पूर्णतः कार्य में परिवर्तित नहीं होती है, बल्कि धात्विक ध्वनि उत्पन्न करती है। मतलब इनके बीच में आपस में टकराने पर एक तरीके से एक मेटेलिक साउंड आता है। Knocking मतलब जैसे क्या होता है, जैसे दरवाजा खटखटाया जाता है, ऐसे ही इंजन के अंदर से एक साउंड निकल कर आता है। यहां पर देखिए ये क्या है, बेसिकली ये इंजन के अंदर पिस्टन जो है ऊपर नीचे हो रहा है और इनके कारण जो फ्यूल भरा हुआ है और एयर भरी हुई है उसके कारण एक आपको धात्विक एक मेटेलिक साउंड निकल कर आता है। धात्विक ध्वनि उत्पन्न करने में नष्ट हो जाती है और इंजन में उत्पन्न यही धात्विक ध्वनि अस्फोटन कहलाती है। और अस्फोटन को कम करने के लिए ईंधन में, मतलब इसी Knocking को कम करने के लिए क्या किया करते हैं हम, फ्यूल्स के अंदर टेट्राइथाइल लेड तथा बेंजीन, टॉलिन, जाइलिन, बीटीएक्स का मिश्रण मिलाया जाता है। ऑटोमोबाइल ईंधनों में प्रतिहिमकारी एजेंट के रूप में एथिलीन ग्लाइकॉल का प्रयोग किया जाता है। मतलब देखिए क्या होता है, कई यूरोप के देशों में माइनस तीस तीस डिग्री तक तापमान पहुंच जाता है या कनाडा वगैरह में, तो इसमें क्या मिलाया जाता है, प्रतिहिमकारी एजेंट के रूप में एथिलीन ग्लाइकॉल को मिलाया जाता है, जिससे वो जमता नहीं और आपकी गाड़ी चलती रहती है। लेकिन जो साउंड होता है इसी को Knocking कहा जाता है, ये कई बार पूछा जाता है। इसके अलावा एक नंबर है जिसको बोलते हैं ऑक्टेन नंबर, तो ये भी देख लीजिए। ऑक्टेन संख्या जो होती है, दोनों का प्रयोग ईंधनों की गुणवत्ता को व्यक्त करने के लिए किया जाता है। ये जो है कि कितना आपका अच्छा फ्यूल है वो आपको ऑक्टेन नंबर से पता चलेगा। तो ऑक्टेन संख्या के माध्यम से स्पार्क प्रज्वलन, आंतरिक दहन इंजन मतलब spark ignition internal combustion engine जो आईसी इंजन होते हैं उनके प्रयोग में किए जाने वाले ईंधनों जैसे petrol, विमानन ईंधन जो आपका एयर फ्यूल होता है, कि प्रज्वलन प्रतिरोधकता प्रदर्शित की जाती है। और ऑक्टेन पैमाना जीरो से सौ के बीच में मध्य होता है, जिनमें एन हेप्टेन की ऑक्टेन संख्या सबसे कम जीरो और आइसो ऑक्टेन की ऑक्टेन संख्या सर्वाधिक सौ होती है। तो ये जो है कितना अच्छा फ्यूल है ये किससे पता चलेगा, ऑक्टेन नंबर से पता चलेगा, जीरो से हंड्रेड के बीच में होता है। एक होता है Cetane नंबर, और Cetane संख्या के माध्यम से दबाव प्रज्वलन इंजन मतलब कंप्रेशन इग्निशन इंजन के प्रयोग किए जाने वाले ईंधनों जैसे diesel आदि की दहन गुणवत्ता, कंबशन क्वालिटी तथा ईंधन के प्रज्वलन में होने वाले इग्निशन डिले को दर्शाया जाता है कि भाई ये कितना समय लेकर करेगा। तो आप याद रखिए, जब हम petrol की बात करें या फिर आपका एयर फ्यूल की बात करें, एयर petrol की बात करें, तो इनमें चलता है ऑक्टेन नंबर, diesel वाली चीज़ों में चलता है Cetane नंबर। इससे फ्यूल की गुणवत्ता को पता किया जाता है, उसके अंदर कितना डिले होगा, ये चीज़ें आती हैं। इसके अलावा जितने भी द्रव ईंधन होते हैं इनके कोई ना कोई तो लाभ भी हैं और कुछ हानियां भी हैं, तो इन पर भी नज़र डाल लेते हैं कि भाई आपसे कोई पूछ ले कि भाई क्या क्या फ़ायदे हैं आपके लिक्विड फ्यूल यूज़ करने के और सॉलिड फ्यूल करने के लिए। तो द्रव ईंधनों का उष्मीय मान ठोस ईंधनों की तुलना में ज़्यादा होता है, सॉलिड से ज़्यादा होता है तभी तो यूज़ होता है। ठोस ईंधनों की तुलना में द्रव ईंधनों का मूल्य अधिक होता है, प्राइस ज़्यादा है लेकिन ऊर्जा ज़्यादा है। पाइपों के माध्यम से इनका परिवहन आसान है तथा ईंधन सुरक्षित रूप से भंडारित किया जा सकता है। पाइपलाइन के थ्रू इनको रखा जाता है, लेकिन इनके भंडारण के लिए विशेष प्रकार के भंडारण टैंकों की भी आवश्यकता होती है, लीकेज का भी खतरा होता है। ये राख और अपशिष्ट पदार्थ उत्पन्न किए बिना जलते हैं, इनसे कोई भी तरह का आपको क्या नहीं मिलेगा, राख वगैरह सॉलिड वेस्ट नहीं होता है, लेकिन इनसे carbon उत्सर्जन बहुत होता है। इनके दहन के लिए कम वायु और कम स्थान की आवश्यकता होती है। उच्च ज्वलनशील ईंधन होने के कारण आग लगने का जोखिम बहुत रहता है। कई बार सुना होगा आपने, जो तेल के कुएं होते हैं उनमें आग लग जाती है और उनको बुझाना मुश्किल हो जाता है। ईंधन की आपूर्ति बंद करके इसके दहन को नियंत्रित किया जा सकता है, मतलब जैसे ही आप ईंधन को सप्लाई बंद करेंगे तो ये आसानी से कंट्रोल्ड कंबशन करता है। इनके दहन के लिए विशेष रूप से निर्मित बर्नर एवं उपकरणों की आवश्यकता होती है, ये कहीं पर भी नहीं जल सकते, इनके लिए प्रॉपर सिस्टम या आपका एक सेटअप चाहिए होता है। तो ये एक चीज इसके अंतर्गत देखने मिलती है। इसके अलावा आज के क्वेश्चंस देख लेते हैं। Which of the fuel does have highest specific energy, किसके पास सबसे ज्यादा हाईएस्ट स्पेसिफिक Energy है? Diesel, coal, kerosene, nitromethane. किस ईंधन में उच्चतम विशिष्ट ऊर्जा होती है? Diesel, कोयला, मिट्टी तेल या नाइट्रोमीथेन। इसके अलावा which process does the boiling fraction of petroleum are used, पेट्रोलियम के निम्न क्वथनांक अंशों का उपयोग किन प्रक्रियाओं में किया जाता है? तो यहाँ पर आपको बताना है कि भाई petrol इंजन में, diesel इंजन में, ऑयल फायर्ड इंजन में या kerosene इंजन में, मिट्टी के तेल के इंजन, तेल से चलने वाली भट्टियां, diesel इंजन या petrol इंजन के अंतर्गत होता है। तो इनके आंसर कमेंट सेक्शन में जल्दी से देंगे आप लोग। इसके अलावा कोई भी डाउट्स आएंगे तो इन सोशल मीडिया हैंडल पर जुड़ सकते हैं। लेक्चर की पीडीएफ यहाँ से डाउनलोड करेंगे। और भी कोई तरह के डाउट्स आएंगे तो मुझसे पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में। Thank you very much for watching this, have a great day.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.